हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको मैं कुछ ऐसे घरेलू टिप्स बताती हूँ जिनकी हेल्प से आप रह सकते हैं हेल्दी एंड वेल्दी। आपके शरीर में पनपने वाली ज़्यादातर बीमारियों का कारण होता है नर्व ब्लॉकेज, जिसका इलाज अगर सही समय पर ना किया जाए तो व्यक्ति गंभीर हृदय रोगों की चपेट में आ सकता है। अगर आप भी इस समस्या से जूझ रहे हैं तो हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। आज मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगी जिनकी हेल्प से आप अपने दर्द से राहत भी पाएंगे और आपके आपको अगर नर्व ब्लॉकेज की समस्या है तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। अक्सर लोगों को शरीर में दर्द, अंगों में अकड़न, सांस फूलना और हाथ पैर सुन्न होने की शिकायत रहती है, जिसका कारण होता है ब्लड सर्कुलेशन में रुकावट। जब शरीर के सभी हिस्सों में ब्लड तक ब्लड नहीं पहुंच पाता है तो शरीर में कई तरीके की तकलीफें शुरू हो जाती हैं। ब्लड सर्कुलेशन में रुकावट की मुख्य वजह नसों में ब्लॉकेज होती है और ये वजह उस हद तक खतरनाक साबित हो सकती है कि व्यक्ति को हृदय रोगों की गिरफ्त में ले लेती है। अगर आप भी नर्व ब्लॉकेज की समस्या से परेशान तो इसे हल्के में ना लें और हमारे उन तीन बेजोड़ उपायों को अपनाएं जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। ये उपाय आपको दर्द से राहत दिलाने के साथ साथ नर्व ब्लॉकेज की परेशानी से भी छुटकारा दिलाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हो सकता है आपके एक शेयर से किसी की जान बच सकती है। नर्व ब्लॉकेज में सबसे अहम चीज़ जो होती है वो एक्सरसाइज और योगा होती है। एक्सरसाइज और योग हर किसी के लिए फ़ायदेमंद होता है। योग शरीर की बीमारियों से बचाता है, साथ ही शरीर में नई ताजगी भी लेकर आता है। एक्सरसाइज और योग करने से शरीर अच्छे से काम करता है क्योंकि ये शरीर के अंगों को खोलता है और खून का प्रभाव सही रखता है। योग में कई आसन हैं जो नसों की ब्लॉकेज को दूर करने में मदद करते हैं, जैसे कि भुजंगासन। ये आसन शरीर से थकावट दूर करने के साथ मोटापा भी घटाता है। इस आसन से शरीर में खून का प्रभाव सही रह सही रहता है। शलभासन योग, इस आसन से शरीर के कई हिस्से खुल जाते हैं, जैसे कि कंधे, पेट, कमर का निचला हिस्सा, पैर और छाती। ये आसन कमर को मजबूत बनाता है। इस आसन के जरिए नसों की ब्लॉकेज से छुटकारा पाया जा सकता है। ये आसन आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं या फिर आप गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। इस तरह की आपको काफ़ी वीडियो देखने को मिल जाएंगी जिसकी हेल्प से आप इस आसन को आसानी से कर सकते हैं। सेकेंड जो चीज़ है वो है बादाम। बादाम की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसको सही तरीके से खाना सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। नसों की ब्लॉकेज दूर करने के साथ साथ बादाम का सेवन पेट दर्द और कब्ज जैसी परेशानी से भी निजात दिलाता है। अगर हर रोज़ आप सुबह खाली पेट पाँच से दस भीगे बादाम खाते हैं तो ये आपकी नसों के ब्लॉकेज जैसी समस्या दूर कर देता है। साथ ही बादाम खाने से सोचने और समझने की क्षमता भी बढ़ जाती है। बादाम के साथ साथ आप इसमें अखरोट की चार गिरी और किशमिश भी खा सकते हैं। थर्ड जो चीज़ है वो है लहसुन के साथ दूध पिएं। नस की ब्लॉकेज के बाद उठने वाला दर्द बहुत ज़्यादा तकलीफदायक होता है। इस दर्द से निजात पाने के लिए दूध और लहसुन का सेवन सर्वाधिक उत्तम है। ये सुनने में अजीब ज़रूर है, मगर इसके फ़ायदे ज़बरदस्त होते हैं और दूध और लहसुन खाने से दर्द में जल्द राहत मिलती है और शरीर की बंद नसें खुल जाती हैं। यही थी आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.